हेलो व्यूअर, मैं निशात अहमद स्वागत करता हूं आपका अपना चैनल GS online पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं जो आपका कल मैथ का एग्जाम होने वाला है उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट VVI जो क्वेश्चन है उसी को मैं इस वीडियो में इंक्लूड किया हूं। आप इसको लास्ट तक ज़रूर देखें, आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। इससे पहले भी मैंने दो वीडियो अपलोड कर दिया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वो भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक है फाइव प्लस थ्री रूट टू है। तो देखिए फाइव हम जानते हैं कि फाइव एक क्या है, अपरिमेय परिमेय संख्या है, और थ्री रूट टू क्या है, अपरिमेय है। तो परिमेय और अपरिमेय, जब परिमेय अपरिमेय हो तो अपरिमेय होगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दो नंबर में, निम्न में कौन अभाज्य संख्या है? निम्न में कौन अभाज्य संख्या है? देखिए अभाज्य संख्या उस संख्या को कहते हैं जो एक और स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित नहीं हो। दूसरे रूप में इसको हम इस तरह कह सकते हैं कि अभाज्य संख्या वो संख्या है जिसका एक और स्वयं के अलावा कोई तीसरा गुणनखंड नहीं हो। तो देखिए इसमें जितनी भी संख्या, थोड़ा सा आपका समय लगेगा, आप समझ लीजिए, इसमें जितनी भी संख्या है वो सारी संख्या को हम पहले देखेंगे। देखिए 28 है तो एक और स्वयं के अलावा ये दो से भी विभाजित होगा। इसी तरह हम चलते हैं, यहाँ पे उनहत्तर है तो ये छः नौ, तो ये पाँच तीन से भी विभाजित होगा और एक और स्वयं के अलावा विभाजित होगा। तिरसठ में चलते हैं तो छः तीन नौ होगा, ये तीन से भी विभाजित होगा। तो ये तीनों संख्या जो एक और स्वयं के अलावा अन्य संख्या से विभाजित होगा, इसलिए ये संख्या जो अभाज्य संख्या नहीं है। और इकहत्तर एक ऐसी संख्या है कि जो एक और स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से विभाजित नहीं होगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है तीन नंबर में, निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है? देखिए क्वेश्चन को बिल्कुल घुमा के पूछा, आपको समझना है क्वेश्चन को। निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है, यानी कौन संख्या परिमेय है, यानी यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन संख्या परिमेय है, उसी को कह दिया कि निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है। देखिए रूट में जो भी संख्या हो वो संख्या क्या होती है, अपरिमेय होती है। अगर रूट में कोई संख्या है, अगर वो बाहर निकल जाती है, पूरा का पूरा उसका मान निकल जाता है, तो वह संख्या परिमेय हो जाती है। तो देखिए इसमें रूट सेवन का मान पूरा पूरा नहीं निकलेगा, रूट तेरह का मान भी पूरा पूरा नहीं निकलेगा, रूट इकतीस का मान भी पूरा पूरा नहीं निकलेगा, मगर रूट पच्चीस का मान जो निकालेंगे तो रूट पच्चीस का मान पाँच होता है, हम जानते हैं। तो रूट पच्चीस जो है पूरा पूरा इसका मान निकल जाएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। रूट पच्चीस क्या है, परिमेय संख्या, रूट पच्चीस, रूट पच्चीस, रूट सोलह, ये सब क्या है, परिमेय संख्या। रूट उनचास अगर दे दिया जाए तो वो भी परिमेय संख्या, क्योंकि पूरा पूरा मान इसका निकल जाता है। अगला चार नंबर में है, दो लगातार सम संख्याओं का मौसा होता है। तो सम संख्या वैसी संख्या जो दो से विभाजित हो, तो कोई भी दो लगातार सम संख्या हो तो उसका जो मौसा यानी एचसीएफ जो होगा, महत्तम समापवर्तक, वो क्या होता है, दो होता है। इसका ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। इस प्रश्न को आप अच्छी तरीके से समझ लीजिए, थोड़ा सा समय दीजिए आप। देखिए दो लगातार सम संख्या कह रहा था, सबसे पहले सम संख्या ले लेते हैं, दो भी सम संख्या है, ठीक है, और उसके बाद लगातार लगातार कह रहा है तो दो के बाद क्या हो जाएगा, चार सम संख्या, तीन तो सम संख्या होगा नहीं, तो दो का गुणनखंड करेंगे तो दो का गुणनखंड एक गुणनखंड एक होगा और एक दो होगा। उसके बाद चार का गुणनखंड है तो चार का गुणनखंड एक होगा, दो होगा, इसी तरह एक दो और होगा, क्योंकि दो दोना चार। अब देखिए मौसा निकालने का हम ये करते हैं कि जो दोनों में क्या हो, कॉमन हो, तो दोनों में कॉमन कौन है, दो ही तो कॉमन है, तो इसका मौसा कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो दो लगातार सम संख्याओं का मौसा यानी महत्तम समापवर्तक कितना हो रहा है, दो हो रहा है। और भी आप कोई अन्य संख्या जो ले लेंगे लगातार सम संख्या हो तो वहां भी दो ही होगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा, सी ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा चार का। अगला प्रश्न है पांच नंबर में, बिंदु दो तीन स्थित है। बिंदु दो तीन यानी निर्देशांक ज्यामिति से कि किस आ, प, किस पद में यह स्थित है। तो देखिए सबसे पहले हम निर्देशांक ज्यामिति को यहाँ अच्छी तरीके से समझ लेंगे। इससे पहले भी जो वीडियो मैंने इनको डाला है उस पर भी इसको मैंने समझाया, फिर यहाँ समझा देते हैं दोस्तों। देखिए सबसे पहले निर्देशांक ज्यामिति को समझेंगे। इसको हम लोग बोलते हैं एक्स डालते हैं और यहाँ एक्स डैश होता है और यहाँ वाई होता है, नीचे वाला वाई डैश होता है, ठीक है। और एक्स एक्स जो होता है ये प्रथम पद होता है, क्या होता है, प्रथम पद होता है, ये प्लस प्लस में होता है, ठीक है, इसको प्रथम पद बोलते हैं। उसके बाद इसमें ये वाला में चले जाते हैं एक्स डैश और वाई वाला में, ठीक है। तो इसमें होता है माइनस प्लस होता है, इसको बोलते हैं द्वितीय पद, ठीक है। अब उसके बाद नीचे वाला में चले जाते हैं तो ये में दोनों में माइनस माइनस है, इसको क्या बोलते हैं, तृतीय पद बोलते हैं, माइनस माइनस को तृतीय पद बोलते हैं। और ये वाला जो है चौथी, कौन सा चतुर्थ पद हो जाएगा, ये प्लस माइनस हो जाएगा, ये कौन सा पद हो जाएगा, चतुर्थ पद। तो देखिए यहाँ पे प्लस प्लस यदि रहेगा तो प्लस प्लस रहेगा तो कौन सा पद होगा, पहला पद होगा। माइनस माइनस रहेगा तो कौन सा पद होगा, तीसरा पद होगा। माइनस प्लस होगा तो कौन सा पद होगा, दूसरा पद होगा। अब प्लस माइनस होगा तो चौथा पद होगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये समझ गए होंगे आप। तो प्लस प्लस रहेगा तो प्रथम पद होगा। आप देखते हैं यहाँ पे क्या कह रहा है, कह रहा है कि बिंदु दो तीन स्थित है, तो दो तीन स्थित कौन सा, प्लस प्लस है ना, तो इसलिए इसका ये कौन सा इसमें पद में स्थित है, तो प्रथम पद में स्थित है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है छह नंबर में, समांतर श्रेणी आठ दस बारह का दसवां पद, दसवां पद होगा। तो दसवां पद निकालने के लिए हम जानते हैं कि ए दस निकालने का रहा है यहाँ पर ए दस, तो ए दस निकालने के लिए फॉर्मूला हम लोग को याद है कि A plus N minus one into D होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं जल्दी से थोड़ा आपको निकाल देंगे। देखिए ए दस निकालना है तो ए दस जब निकालना है तो ए बराबर कितना है यहाँ पर आठ है, आठ हो जाएगा plus N minus one, N minus one, दसवां पद कर रहा है तो वो एन हो जाएगा, तो एन माइनस तो दस माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद डी कर रहा है तो डी क्या करते हैं, दूसरा पद में से पहला पद घटाते हैं, तो दूसरा पद दस है उसमें से आठ घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर देते हैं। देखिए आठ है प्लस देखिए ये इसमें से दस में से एक घटाएंगे नौ और नौ दूना अट्ठारह, तो ये कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। और अट्ठारह और आठ कितना हो जाता है, छब्बीस हो जाता है, तो इसलिए इसका मान छब्बीस हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं छब्बीस ऑप्शन किसमें ऑप्शन में है, कौन सा ऑप्शन में है, तो छब्बीस ऑप्शन नंबर बी में है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है सात नंबर में, साइन नब्बे साइन नब्बे डिग्री ए, साइन नब्बे ए, साइन नब्बे माइनस ए बराबर कितना होता है, साइन नब्बे माइनस ए बराबर कितना होता है, तो हमको पता है कि कॉस ए बराबर होता है, इसको इसलिए इसको याद करना होगा आपको, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आठ नंबर में, निम्न में से कौन सेक ए के बराबर है, निम्न में से कौन सेक ए के बराबर है, तो one one by cos A जो है वो सेक ए के बराबर है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है नौ नंबर में, जो कि बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है, कॉट साठ डिग्री का मान है, कॉट साठ डिग्री का मान है, तो वन बाई रूट थ्री जो है कॉट साठ डिग्री का मान, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दस नंबर में कि बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, देखिए दो तीन चार पाँच छः की माध्यिका होगी, तो देखिए माध्यिका यानी जो बीच में जो संख्या है उसी उसी को माध्यिका बोलते हैं। तो देखिए इधर से चलते हैं दो तीन, फिर इधर से चलते हैं पाँच छः पाँच, तो बीच में कौन सी संख्या है, चार ही तो है, बीच में कौन सी संख्या है, चार है, तो इसका माध्यिका क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो चार ऑप्शन किसमें है, तो चार ऑप्शन नंबर बी में है, किसमें है, ऑप्शन नंबर बी में, इसलिए दस का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर में, एपी दो सात बारह का दसवां पद होगा, फिर इसको वही दसवां पद, समांतर श्रेणी का दसवां पद निकालना है। क्या कह रहा है कि एपी दो सात बारह का दसवां पद होगा, तो ए दस निकालना है, हमको क्या निकालना है, ए दस निकालना है। तो फिर इसको उसी फार्मूला पर बैठा देंगे कि A plus N minus one into D, ठीक है, इसी फार्मूला पर इसको बैठाएंगे तो ए क्या है, तो ए ए ए बराबर यहाँ दो हो जाएगा, तो दो प्लस दसवां पद कह रहा है, तो दसवां पद दस माइनस वन और इंटू डी, तो सात में से दो घटा देंगे, यानी दूसरा पद में से पहला पद घटाते हैं तो डी निकल जाता है, तो सात में से दो घटाएंगे पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ इसको सॉल्व कर देंगे, दो प्लस दस में से एक गया नौ हो गया, नौ को गुना कर देंगे पाँच से तो नौ पाँच पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है, पैंतालीस और दो क्या हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा, तो इसका सैंतालीस answer आ गया। अब देखते हैं सैंतालीस ऑप्शन किस में दिया हुआ है, तो सैंतालीस ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है बारह नंबर में, बिंदु दो तीन एवं चार एक की बीच की दूरी होगी, निर्देशांक ज्यामिति से बिंदु दो तीन एवं चार एक की बीच की दूरी होगी। देखिए जब भी इस तरह का दिया हो तो इसको सबसे पहले हम सॉल्व करते हैं किस तरह, रूट अंडर कर देंगे और इसमें से इसको घटाएंगे, इसमें से इसको घटाएंगे, ठीक है। अब पहले इसको हम समझ लेते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। तो सबसे पहले रूट अंडर कर देंगे, इसको ऐसे सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले दो माइनस चार, दो माइनस चार का होल स्क्वायर कर देंगे, फिर प्लस में कर देंगे तीन माइनस एक, तीन माइनस एक का होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर देंगे तो दो में से चार जाएगा तो नहीं जाएगा तो क्या होगा, बड़े का चिन्ह हो जाएगा। हम जानते हैं कि जब प्लस माइनस हो तो जो बड़े का चिन्ह होता है और क्रिया क्या होती है, माइनस की होती है। तो चार में से दो गया तो दो, तो माइनस दो का होल स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद प्लस तीन में से एक गया तो क्या हो जाएगा, दो का स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए जब भी माइनस में कोई संख्या हो और स्क्वायर हो तो स्क्वायर का मतलब होता है कि वो संख्या दो बार है, तो हम जानते हैं कि minus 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 into minus plus हो जाता है, तो इसलिए इसका मान जो हो जाएगा माइनस दो का मान क्या हो जाएगा, माइनस दो स्क्वायर का मान हो जाएगा चार और प्लस इस दो का भी मान हो जाएगा चार, ठीक है। यहाँ तक दोस्तों उम्मीद करता हूँ समझ में आपको आ गया होगा। अब देखिए इसका पूरा का मान क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, रूट अंडर आठ, और रूट अंडर आठ को जब बाहर करिएगा तो टू रूट टू हो जाएगा, टू रूट टू हो जाएगा। तो आप देखते हैं टू रूट टू किस ऑप्शन में दिया हुआ है, तो two root two option number A में दिया हुआ है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया हो गया। अब अगला प्रश्न में चलते हैं, ते-, तेरह नंबर में बिंदु माइनस चार माइनस आठ किस चतुर्थांश में है। देखिए अभी आपको हम समझाए हैं कि यदि प्लस प्लस हो तो पहला पद में होगा, प्लस प्लस रहेगा तो पहला पद में होगा, और माइनस प्लस होगा तो दूसरा पद में होगा, और माइनस माइनस हो तो तीसरा पद में। तो यहाँ कह रहा है माइनस माइनस, माइनस माइनस है, माइनस चार माइनस आठ, तो ये कौन सा पद में हो जाएगा, तृतीय पद, इसलिए तृतीय पद किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी में है, इसलिए इसका तेरह का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला चौदह नंबर में चलते हैं। चौदह नंबर में है अर्ध गोले के संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल होता है, अर्ध गोले के संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल होता है। चौदह नंबर दोस्तों, तो चौदह अर्ध गोले के संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, तो three pi r square option number B में, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पर एक नोट बतला देना चाहता हूं कि मैं रोजाना का answer की डालता हूं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल पर से आप रोजाना का आप answer की जो आपका एग्जाम हो रहा है मिला सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न चलते हैं पंद्रह नंबर में, प्रथम तीन सम संख्याओं का माध्य होगा। प्रथम तीन सम, सम संख्याओं का करा है माध्य, तो प्रथम तीन सम संख्याओं का माध्य निकालने के लिए हमको क्या करना होगा, सबसे पहले चलते हैं सम संख्या, तो दो, ठीक है, उसके बाद फिर सम संख्या तो चार है, उसके बाद सम संख्या क्या है, छह है, सबको जोड़ देंगे, सबको जोड़ेंगे और देखिए संख्या कितनी संख्या है, तो तीन संख्या तीन से भाग दे देंगे, ठीक है, चार छः चार दस, दस दो बारह, तो कितना हो जाएगा बारह बटा तीन हो जाएगा। अब बारह बटा तीन का मान कितना होगा, चार होगा। देखिए जब भी माध्य पूछे तो जितनी संख्या करे उस संख्या को सजा देंगे और उसको जोड़ देंगे, और जितनी संख्या है उसके गिनती के मुताबिक जितनी भी संख्या उस संख्या से उसको भाग दे देंगे। तो हमने यहाँ सम संख्या कर रहा है तो तीन सम संख्या, प्रथम तीन, तो सम संख्या कहाँ से स्टार्ट होता है, दो से होता है ना प्रथम, तो दो, उसके बाद चार है, तीन तो सम संख्या है नहीं, उसके बाद छः होगा, सबको हमने जोड़ दिया तो बारह मान आया और उसके बाद तीन से भागा देते तो चार। अब चार ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर सी में है, तो इसलिए चौ पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक सिक्का को उछालने पर शीर्ष आने की प्रायिकता होगी। देखिए किसी भी सिक्का को जब हम उछालते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, किसी भी सिक्का को जब हम उछालते हैं तो वो चित भी आ सकता है, पट भी आ सकता है, यानी आधा ही उसका गुमान होता है कि वो चित आएगा, चाहे आधा गुमान होता है कि पट, दोनों में से कोई एक आएगा। तो आधा मान होता है वन बाई टू का, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्रह नंबर में, निम्न में कौन अपरिमेय संख्या है? निम्न में कौन अपरिमेय संख्या है? तो अभी आपको बतलाए हैं कि रूट में कोई संख्या अगर वो पूरा पूरा बाहर निकल जाता है तो वो संख्या तो परिमेय हो जाएगी, और जो रूट में वो पूरे पूरा बाहर नहीं निकले वो संख्या क्या रहता है, परिमेय रहता है। देखिए चौंसठ छत्तीस तो रूट में निकालिएगा तो इसको निकल जाएगा, ये भी बाहर इक्यासी, रूट रूट अंडर इक्यासी, इसका निकालिएगा तो नौ हो जाता है, और उनचास नौ इसको भी निकालिएगा तो क्या हो जाएगा, सात और तीन हो जाएगा। तो ये सब संख्या तो निकल जाएगी, मगर 2.5 जो है नहीं निकलेगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर अपरिमेय संख्या सी हो जाएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सत्रह का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है अठारह नंबर में रूट टू है एक, रूट टू एक है। देखिए रूट में भी कोई भी संख्या हो अगर वो पूरा पूरा नहीं निकलता है तो वो संख्या क्या है, अपरिमेय है। तो रूट टू एक क्या है, अपरिमेय संख्या, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बिंदुओं माइनस पाँच सात और माइनस तीन ए माइनस एक तीन के बीच की दूरी होगी। तो इसके बीच की दूरी निकालने के लिए हमको कह रहा था, इसके बीच की दूरी फिर वही फॉर्मूला पर लगा के निकाल लेंगे, फिर इसको निकालेंगे कि माइनस पाँच, इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए दोस्तों, माइनस पाँच है फिर माइनस, और यहाँ पे फिर माइनस, इसमें ये देखिए माइनस एक है ना, तो अब माइनस तो पहले फॉर्मूला का है, फिर यहाँ पे माइनस एक आ रहा है, तो ये माइनस को हम कोष्ट में लिख देंगे माइनस एक, ठीक है। उसके बाद प्लस कर देंगे, इसका होल स्क्वायर कर देंगे, उसके बाद प्लस करेंगे तो सात माइनस तीन, सात माइनस तीन का होल स्क्वायर। उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब इसको फिर हम कर देते हैं रूट अंडर पूरा को खींच देंगे। देखिए पाँच माइनस पाँच वैसे ही रहेगा, ये वाला जो है माइनस माइनस गुना हो जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और एक हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। और सात में से ये प्लस का प्लस, सात में से तीन गया तो क्या हो जाएगा, सात में से तीन जाएगा तो चार का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ तक दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए फिर इसको रूट अंडर में कर देंगे, अब रूट में करेंगे तो माइनस पाँच प्लस एक तो घटेगा, इसमें पड़े वाले का चिन्ह रहेगा तो माइनस चार हो जाएगा, माइनस चार का स्क्वायर और प्लस फिर यहाँ चार का स्क्वायर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, और इसका भी ये वाला भी स्क्वायर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो टोटल मान रूट अंडर बत्तीस होगा। क्या टोटल मान रूट अंडर बत्तीस होगा। अब बत्तीस को जब बाहर करिएगा तो चार रूट टू होगा, क्योंकि चार का स्क्वायर कितना सोलह होता है, सोलह को गुना कर दिए दो से तो बत्तीस हो जाएगा। तो बत्तीस को जब अब इसको बाहर निकल लिखिएगा तो चार रूट टू हो जाएगा। अब देखते हैं चार रूट टू किस ऑप्शन में, तो चार root two option number C में, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा उन्नीस का। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न चलते हैं बीस नंबर में, बिंदु माइनस चार माइनस आठ किस चतुर्थांश में है। देखिए माइनस माइनस करा, अभी आपको बतला है कि जब माइनस माइनस हो तो वो किस चतुर्थांश में होगा, तो तीसरे पद में होगा। किसमें होगा, तीसरे पद में, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, तृतीय, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। या दोस्तों यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करिए। अभी मैं तीसरा वीडियो आपके सॉरी चौथा वीडियो बहुत जल्द आपके लिए लेकर आने वाला हूँ। इस वीडियो को जल्दी से जल्दी आप लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि जो लोग भी एग्जाम देने वाले हैं वो लोग देख लें, और मैं जल्द ही आपके लिए दूसरा एक वीडियो लेकर आने वाला हूँ। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में घंटी वाले आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पहुँच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।